Angry young man Tara Singh के साथ स्वीट एंड सिंपल शकीना की जोड़ी एक बार फिर से धमाकेदार कमबैक करने की पूरी तैयारी में है। कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस करवाने के बाद फ़िल्म का नाम तो आप समझ ही गए होंगे। जी हाँ, गदर टू, जिसके फ़र्स्ट पार्ट ने वाकई में बॉक्स ऑफ़िस पर गदर मचा दी थी और अब एक बार फिर से सनी पाजी और अमीषा पटेल इस फ़िल्म का सेकेंड पार्ट लेकर आने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएँगे फ़िल्म गदर टू की कुछ इंटरेस्टिंग बातें, जिन्हें सुनने के बाद आपका एक्साइटमेंट लेवल और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा फ़िल्म को देखने के लिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और बेल बटन दबाकर हमारे channel my love for Bollywood को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि एंटरटेनमेंट से जुड़ी एक भी अपडेट आपसे मिस ना हो पाए। तो सबसे पहले बात करते हैं फ़िल्म की स्टार कास्ट के बारे में। सनी देओल और अमीषा पटेल तो इस फ़िल्म का इंपॉर्टेंट पार्ट है ही, जो आपको तारा सिंह और सकीना के रोल में नज़र आएँगे। इनके अलावा एक्टर्स उत्कर्ष शर्मा और सिमरत कौर भी फ़िल्म का हिस्सा है। उत्कर्ष शर्मा फ़िल्म में तारा सिंह के बेटे चरणजीत का रोल निभा रहे हैं। खास बात यह है कि इक्कीस साल पहले भी उत्कर्ष ने ही तारा सिंह और सकीना के बेटे का रोल किया था। आपको याद होगा फ़र्स्ट पार्ट में तारा और सकीना का एक बेटा था जिसे जीते नाम दिया गया था। तो अब 21 साल बाद बड़े होकर उत्कर्ष ही इस रोल को एक बार फिर से अदा करने वाले हैं। जानकारी के लिए बता दें कि उत्कर्ष शर्मा फ़िल्म के डायरेक्टर अनिल शर्मा के बेटे हैं। तो वहीं सिमरत कौर बनी है चरणजीत की लवर, जो पाकिस्तान में रहती हैं। इनके अलावा मनीष वधवा और लव सिन्हा भी फ़िल्म का हिस्सा है। साथ ही फ़िल्म का एक और स्पेशल किरदार है जिसके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है, और वो किरदार है अशरफ अली का। One and only Amrish Puri ने इस रोल को आइकॉनिक बना दिया था, लेकिन गदर टू में अशरफ अली का किरदार नहीं रखा गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें खास क्या है कि इतने अच्छे कैरेक्टर को हटा दिया गया और वो भी अमरीश पुरी के कैरेक्टर को। तो वो इसलिए क्योंकि डायरेक्टर अनिल शर्मा का कहना है कि जिस तरह अमरीश पुरी ने ये रोल निभाया उसे रिप्लेस करना नामुमकिन है। इसे रिप्लेस नहीं किया जा सकता, कोई और एक्टर इस किरदार को नहीं निभा सकता, इसीलिए अशरफ अली का ये जो रोल है उसे फ़िल्म से हटा दिया गया है। अब बात आती है फ़िल्म की कहानी की। So as the title says, Gadar two the katha continues. जाहिर है फ़िल्म में प्रेम कथा जारी रहेगी। जिस तरह तारा सिंह सकीना को वापस लाने के लिए पाकिस्तान गए, वहां जाकर वन एंड आर्मी की तरह पाकिस्तानियों के छक्के छुड़ाए, उसी तरह चरणजीत यानी कि तारा सिंह का बेटा अपने प्यार को पाने के लिए पाकिस्तान जाएगा, जिसमें तारा सिंह उसका साथ देते नजर आएंगे। फ़िल्म में पहले से ज्यादा एक्शन है, ड्रामा है और भरपूर रोमांस भी है। चरणजीत का प्यार वो लड़की है जो पाकिस्तान में रहती है और उसे पाना बहुत मुश्किल है। अब ऐसे में अपने पापा से इंस्पायर होकर चरणजीत निकल पड़ेगा अपने मंजिल को पाने के लिए। साथ ही बाप बेटे की ये जोड़ी पाक आर्मी की धज्जियां उड़ाती भी नजर आएगी। फ़िल्म में फ़ेमस हैंडपंप वाले सीन को भी दोबारा से फिल्माया गया है। खैर बॉक्स ऑफ़िस पर ये फ़िल्म आपको ट्वेंटी थर्ड ऑफ़ अगस्त को नजर आएगी, जिसे देखने के लिए I am sure आप सभी बहुत एक्साइटेड होंगे। गदर टू कथा कंटिन्यूज को लेकर आपके क्या व्यूज हैं, आप कितना एक्साइटेड हैं, कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें जरूर बताएं। For more Bollywood updates do follow my love for Bollywood.